हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। तो मैं आप सभी के लिए यहाँ पे देख सकते हैं उर्दू का एकदम महा मैराथन क्लास यानी कि टॉपर सीरीज का ये आपका थर्ड पार्ट लेकर हाजिर हो चुका हूँ, जहाँ से अगर एक भी क्लास अगर आप अटेंड नहीं करते तो वो बहुत दिक्कत हो जाता है, और पूरा टॉपर सीरीज कर लेते अटेंड तो इससे एक भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बाहर नहीं आने वाला उर्दू का। ये मैं सौ परसेंट साथ हंड्रेड के साथ कह रहा हूँ, इसलिए कि मैं इसमें आपका पूरा सिलेबस ही करा रहा हूँ इस टॉपर सीरीज में, जिसमें उर्दू का एक हर एक चैप्टर बाय चैप्टर यानी एक एक क्वेश्चन मैं आपको बीच बीच से लेके बता रहा हूँ, जिससे कि आप सोच सकते हैं कि मैं जब पूरा बुक ही खत्म कर दूंगा तो एग्जामिनर कहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है, अभी बताइए, किताब से बाहर तो पूछ नहीं सकता। इसलिए इतना महत्वपूर्ण क्लास है कि इसको हर हाल में आपको याद ही करना चाहिए जैसे, ठीक है। इससे पहले मैंने दो पार्ट ऑलरेडी पढ़ा मतलब पढ़ा दिया है टॉपर सीरीज का, नहीं देखे तो उसका, उसका डिस्क्रिप्शन में है ना लिंक मिल जाएगा वीडियो का, ठीक है, जाके देख लीजिएगा, ठीक। चलिए हम ये आपका पाँचवा पार्ट पार्ट से पढ़ाने वाले हैं, ठीक है, देख लीजिए यहाँ पे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे हम लोग आज इस पार्ट का पहला नंबर से स्टार्टअप करेंगे, आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। नहीं याद होगा याद कीजिएगा, इससे अच्छी बात में आपको होगा और क्या याद कीजिएगा तो ठीक है, नहीं याद होगा तो ये सोचिएगा कि हमको नहीं याद है इसलिए हमको याद करना हर हाल में, वरना आज हमारा एग्जाम हो जाएगा आज तो हम क्या कर पाएंगे अगर नहीं याद होगा तो। चलिए ध्यान दीजिएगा आप लोग, पहला क्वेश्चन देख लीजिए, अफसाना आशियाना में सिराज बरकत अली सिद्दीकी का रिश्ता में कौन था? तो बेटा था, भाई था, वालिद था, दोस्त था, कौन था? बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए बेटा था। अफसाना आशियाना में सिराज बरकत अली सिद्दीकी का रिश्ता में कौन था? बिल्कुल बेटा था, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। अगला यहाँ पे हर एक एक क्वेश्चन को आपको याद करना है, अगर कोई क्वेश्चन लगे गलत है तो जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए तो सर बाबू क्वेश्चन कर रहा है कि अफसाना आशियाना में मरकज़ी किरदार कौन है? अफसाना आशियाना में जो मरकज़ी किरदार होता है, अहम किरदार, तो बरकत अली सिद्दीकी है, सुरवत अली सिद्दीकी है, रहमत अली सिद्दीकी है, सखावत अली सिद्दीकी, कौन हो जाएगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए बरकत अली सिद्दीकी, जो सिराज का क्या था, अबू था, ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। हर एक क्वेश्चन को आपको चेक करना है कि आपको याद है कि नहीं, क्योंकि आपका यहाँ पे एक रोज एक दिन में आपका दस महा मैराथन क्लास होने वाला, टेस्ट होने वाला, इसलिए आप लोग सारे बच्चे याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, निगार अजीम के पहले अफसानवी मजमुए का क्या नाम है? इश्क है, रश्क है, अक्स है, नक्श है, क्या हो जाएगा? बिल्कुल निगार अजीम के पहले अफसाने मजमुए का नाम की बात की जाए तो अक्स है, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए अगला क्वेश्चन हम देख लेंगे। अगला क्वेश्चन चौथा देख लीजिए करा है कि अफसाना आशियाना में सिराज की बीवी का क्या नाम है? अफसाना आशियाना में सिराज की बीवी का क्या नाम है? फरजाना, इरफाना, नजराना, फरहाना। बिल्कुल इरफाना है ना, चार का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अफसाना आशियाना में सिराज की जो बीवी का नाम था इरफाना था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, पांचवा नंबर क्वेश्चन करा बाबू, बरकत अली सिद्दीकी किस अफसाना के किरदार है? बरकत अली सिद्दीकी जो है किस अफसाना के किरदार है? कटी हुई शाख, आशियाना, फरार, भाभी जान, कौन किसके किरदार? बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी यानी आशियाना के ही किरदार है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छः यहाँ पे कर बाबू कि किताब हरिचरण सिंह चावला के शख्सियत और फ़न के मुसन्निफ़ कौन है? यानी किताब है एक हरिचरण सिंह, ठीक है, चावला, उसके हरि सिंह चावला की शख्सियत और फ़न के मुसन्निफ़, यानी जो किताब जो लिखा है उसके मुसन्निफ़ मतलब कौन? लेखक, राइटर है ना, जिसको लिखा है इस, इस किताब को। तो ऑप्शन में देख लीजिए किसने लिखा है। ऑप्शन ए है निगार अजीम, डॉक्टर मोहसिन है, अब्दुल मगनी है, कमर जहाँ। कौन जाएगा बाबू? बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, निगार अजीमी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि हम वही उसी का चैप्टर ही पढ़ रहे हैं। अपने आप को जांचना है कि हमको याद है कि नहीं, इससे आपको मालूम चल जाएगा। एक हिसाब से आपका टेस्ट ही चल रहा है, नहीं आ रहा आप सभी को तो, तो ठीक है, तो अपने आप को जांचना है। अगर नहीं यहाँ पे आप जवाब दे पा रहे हैं तो समझिए कि आपकी तैयारी एकदम वीक है। और आज अगर आपका एग्जाम हो जाए तो क्या कर लीजिएगा, ये अपने आप को अंदर फील कीजिएगा और आप में जो गलती होती है ना उसको सुधारने की कोशिश कीजिएगा, अपनी गलती को सीखिएगा, ठीक है, याद रखिएगा। समझदार व्यक्ति उसे ही कहते हैं जो अपनी गलतियों को सुधारे, ठीक है, जो बार बार गलती नहीं करे तो गलती से सीख ले वो, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं बाबू, सातवां नंबर क्वेश्चन के निगार अजीम की तसनीफ़, यानी तसनीफ़ मतलब लिखा हुआ, गर्द आवारगी का ताल्लुक किस किस सिन्फ नसर से है, यानी उन्होंने जो किताब लिखा है किस चीज़ से उनका ताल्लुक है, किस सिन्फ से है। तो सवानी है, तनकीद है, सफ़रनामा, अफसाना। क्या जाएगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी सफ़रनामा से ही उनका क्या है, ताल्लुक है, याद रखिएगा। हाँ चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए आप लोग, क्वेश्चन नंबर आठ का रहा है कि ड्राइंग एंड पेंटिंग के अलावा निगार अजीम ने किस मजमून में एम ए किया? उर्दू, फार, फारसी, सियासत, अंग्रेजी। क्या? बिल्कुल आ, क्या है, उर्दू में, हाँ उर्दू में किया था, हाँ उर्दू में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। आठ का बिल्कुल ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा, बिल्कुल ठीक है, आठ का ए हो जाएगा, हाँ। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन देखते रहिएगा, जिस बच्चे को जो नहीं याद है ना अपने आप को देख लीजिएगा, जांच लीजिए अपने आप को। ज़्यादा आप लोग होशियार अगर समझते हैं तो लाइव टेस्ट में ही मालूम चल जाएगा कितने आप पानी में हैं, याद रखिएगा। अगर यहाँ से जवाब दे पा रहे हो समझिए आपके एग्जाम में बेहतर से बेहतर मार्क्स आएंगे, नहीं आए समझिए आप एकदम वीक है, याद रखिएगा। होशियार गिरी इंसान ज़्यादा करता नहीं, हमको सब आता है समझो, उसको कुछ नहीं आता है। भौंकने वाला कुत्ता है ना बहुत भौंकता है, है ना, लेकिन एक काम पे भौंकता है तो का, मतलब ए, क्या बोलते हैं, काम के वक्त भौंके तो अच्छा लगता है। जैसे रात को अगर चोर आ जाए तो भौंकता है तो लोग कहता है हाँ चोर के लिए भौंका, वैसे फालतू भौंकेगा तो लोग उसको मारता है, कहता है फालतू में भौंक रहा है, गरियाता भी है। उसी हिसाब से इंसान का बात है, आता कुछ नहीं, भौंकता रहता है कि हमको सब चीज़ आता है, लेकिन टेस्ट लिया जाए तो उसको कुछ नहीं आता है। तो यह हकीकत है आज के लिए, ठीक है। कहते हैं हमें सब चीज़ आता है लेकिन पूछिएगा तो कुछ नहीं आएगा। चलिए तो नौ नंबर क्वेश्चन है, निगार अजीम की पैदाइश कब हुई? और अपने आप को ज़्यादा समझदार समझेगा कि हमको सब आता है, इसलिए अच्छा से पढ़ाई भी नहीं करेगा, समझे, ध्यान इधर से उधर रहेगा कि हमको सब आता है, उर्दू तो ईजी है ये है। चलिए तो निगार अजीम की पैदाइश कब हुई? तो उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ संतावन, उन्नीस, इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ पचपन। निगार अजीम की पैदाइश उन्नीस सौ पचपन में हुई है।
शादी।
कंफर्म उन्नीस सौ पचपन?
किताब में
किताब में नहीं तो इनमें से कोई नहीं होगा, बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं होगा, ठीक है। ऑप्शन देखो फिर, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दस नंबर का बाबू कि निगार अजीम का असल नाम क्या है? जहर निगार, मलका मोहर निगार, जर निगार, महोश। बिल्कुल इसका निगार अजीम का असल नाम जो है बचपन का भी नाम मलका मोहर निगार है, ठीक है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिएगा, एक एक क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण है कि आप लोग सोच नहीं सकते हैं, ठीक है। पढ़ाई पे ध्यान दो।
साइज बराबर नहीं होना चाहिए।
तो इन सभी चीज़ों पे आप लोग को फोकस करना है। ये पढ़ाई जो हो रही है आप ही लोग के फ़ायदे के लिए हो रहा है। इतना महत्वपूर्ण क्लास आपको दोबारा नसीब नहीं होगा, पूरा सिलेबस खत्म किया जा रहा है आप लोग के लिए। अगला है कि निगार अजीम का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? निगार अजीम का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? कौन सा वो? बिल्कुल हो जाएगा आशियाना, क्योंकि हम आशियाना आपको पढ़ा रहे हैं ना, तो उनका उन्होंने कौन सा भी लिखा है, यानी उनका कौन सा बुक यानी पाठ जो होता है ना, कौन सा हमारे में शामिल, तो आशियाना हम लोग की किताब में शामिल दरख्शा में। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन करा बाबू, निगार अजीम ने किस मजमून में एम ए किया? निगार अजीम ने किस मजमून में एम ए किया? अरबी, फारसी, उर्दू, क्या है, उर्दू ड्राइंग और पेंटिंग, उर्दू अंग्रेजी, फारसी अंग्रेजी। क्या हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा बी हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है। उर्दू ड्राइंग एंड पेंटिंग हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से हो गया, ड्राइंग होगा, ठीक है, याद रखिएगा, दोनों में किया था। लेकिन इससे पहले जो हमने पढ़ा था उसमें क्या है, एक को दिया था एक को नहीं दिया था, इसलिए बुक से पढ़ना बहुत जरूरी है। अगला है तेरह नंबर क्वेश्चन, निगार अजीम के सफ़रनामे का क्या नाम था? निगार अजीम के सफ़रनामे का क्या नाम था? बिल्कुल ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, आवारा गर्द, गर्द आवारगी, यादों की बारात, अपनी तलाश। बिल्कुल ऑप्शन नंबर गर्द आवारगी थी, ठीक है, गर्द आवारगी थी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए आप लोग, चौदह नंबर क्वेश्चन में बुक हो रहा है कि निगार अजीम का मजमुआ गहन कब शाये हुआ? निगार अजीम, अजीम का मजमुआ जो गहन है ना, उनका बुक कब शाया, कब छपा हुआ, छपा हुआ? तो उन्नीस सौ संतानवे है, उन्नीस सौ अंठानवे है, उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, कहाँ कब हो जाएगा? उन्नीस सौ निन्यानवे कन्फर्म है, बिल्कुल चौदह का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन निन्यानवे। हाँ, गर्दवारगी उन्नीस सौ निन्यानवे में शाये हुआ था। चलिए, अपने आप को जाँच नहीं आता तो आप लोग याद कीजिए और अपने गलतियों से सीखिए, ठीक है, कि हमको क्वेश्चन आ रहा है या नहीं, ठीक है। चलिए, निगाह, यहाँ पे नून छूट गया, ठीक है, निगार होगा। निगार अजीम का अफसाना आशियाना किस तरह का अफसाना, यानी किस तरीके का इसमें कहानी बताई गई है या किस तरीके का अफसाना है? तो नफ्सियाती है, साबी है, रुमानी है, जासूसी। क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा बताइए, क्या हो जाएगा? चलिए बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, नफ्सियाती है, ठीक है। निगार अजीम का अफसाना जो आशियाना किस तरह का अफसाना है, तो नफ्सियाती, इस बात को आप लोग याद रखिएगा। चलिए कंफर्म है ना, पक्का। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है, निगार अजीम ने पीएचडी किस यूनिवर्सिटी से किया था? निगार अजीम ने पीएचडी किस यूनिवर्सिटी से किया था? ऑप्शन देख लीजिए आप लोग, कह रहा है बी ऑप्शन है के G N U, J N U है, जामिया मिलिया इस्लामिया है, दिल्ली यूनिवर्सिटी, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। बिल्कुल option number A Jamia Millia Islamia जो दिल्ली में, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है इसका, बिल्कुल हाँ। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग, सत्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निगार अजीम के पीएचडी का मौजू क्या था, यानी मौजू मतलब क्या था? गालिब की गज़ल गोई, तरक्की पसंद अदबी तहरीक, उर्दू नावल निगारी का इर्तक़ा, डी है मिंटू की अफसाना निगारी का तनकीदी जायज़ा। क्या हो जाएगा बाबू? निगार अजीम के पीएचडी का मौजू मतलब हिस्सा क्या था, कहानी क्या था, असल मैन मकसद क्या था, बताओ
किया जाएगा तो अच्छा होगा।
क्या होगा? चलिए बहुत बढ़िया, मिंटू की अफसाना निगारी का तनकीदी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है, मिंटू की अफसाना निगारी का तनकीदी का जायज़ा, ठीक है, ये निगार अजीम का पीएचडी के डिग्री का मस्त मौजूद था, यानी महत्वपूर्ण, ठीक है। तो देख लीजिए कितना आपको याद आ रहा है कितना नहीं है। चलिए कहता है कि हम ए, बहुत अच्छा कहानी है, ए, याद हमको नहीं आ रहा है। जो कहता है कि हमको सब चीज़ आता है ना, असल में उसको कुछ नहीं आता है। जो कहता है हमको सब आता है उसको कुछ नहीं आता है, जो नहीं बोलता उसी को समझ आता है। कहता है बोलने वाला, बोलने वाला कुछ भी बोल देता है, लेकिन करने में बहुत आ, मुश्किल होता है। कहता नहीं सुबह चार बजे उठ के पढ़ लेंगे, लेकिन रोज़ पढ़ के दिखाओ कितना कठिनाई होता है। तो करने और कहने में बहुत अंतर होता है, ठीक है। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन है, मजमुआ किसकी असात कब हुई? मजमुआ किसकी असात कब हुई?
अक्स हुई।
एक मिनट रुक जाओ। मजमुआ अक्स है, ठीक है, मजमुआ अक्स है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे अक्स छूट गया हुआ अक्स है यहाँ पे, ठीक है, मजमुआ अक्स है बाबू, यहाँ पे देख लीजिए मैं लिख देता हूँ, मजमुआ अक्स है, ठीक है, मजमुआ अक्स यहाँ पे एन होगा, ठीक है। अक्स की असात कब हुई? तो उन्नीस सौ निन्यानवे है ना, उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ बिरानवे, कब हुआ था? उन्नीस सौ नब्बे, ठीक है। तो अठारह का बिल्कुल राइट होगा उन्नीस सौ नब्बे, यानी मजमुआ अक्स की असात उन्नीस सौ नब्बे में हुई थी, याद रखिएगा, हाँ ठीक है, उन्नीस सौ नब्बे कन्फर्म है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, उन्नीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है, निगार अजीम के दूसरे अफसानवी मजमुए का क्या नाम है? गहन, आँख मिचोली, अनोखी मुस्कुराहट, चार चेहरे, क्या जाएगा? बिल्कुल गहन हो जाएगा। उन्नीस का बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, उन्नीस का ऑप्शन नंबर बिल्कुल ए हो जाएगा, ठीक। चलिए गहन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अक्स तो है ही इनका, दूसरा ही हो जाएगा कि निगार अजीम ने किस बादशाह की शायरी पर तनकीदी किताब लिखी? निगार अजीम ने किस बादशाह की शायरी पर तनकीदी किताब लिखी? बहादुर शाह जफर, बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, हाँ बीस का बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग, किस नंबर का रहा है कि अफसाना निगारी और तनकीदी के अलावा निगार अजीम ने अदब की, अदब के किस मैदान में काम किया, यानी कि अफसाना निगारी और तनकीदी के अलावा, ठीक है, किस मैदान में यानी किस फील्ड में उन्होंने और काम किया। ऑप्शन आप लोग देख सकते हैं, कह रहा है इंसाइया, यानी इंसाई, उर्दू नाविल, सफ़रनामा, ड्रामा निगारी, क्या हो जाएगा?
सफर।
बिल्कुल इक्कीस का ट्वेंटी वन का रानी का ऑप्शन नंबर हाँ सफ़रनामा हो जाएगा, ठीक है, सफ़रनामा में उन्होंने काम किया था। चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन आपका देख लीजिए, आसियाना किसकी तख्लीक है? आसियाना किसकी तख्लीक है? कमर जहाँ, निगार अजीम, सैयद मोहम्मद हुसैन, किसका जाएगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी निगार अजीम, ठीक है। चलिए यहाँ पे अफसाना आसियाना भी पूछ सकता था, लेकिन यहाँ पे सीधे क्या दिया है? आसियाना। तो एग्जामिनर का काम है घुमाना, बस आपको ध्यान देना, ठीक है, क्या सही क्या गलत है। अगला क्वेश्चन तेईस नंबर देखिए कह रहा है कि सिराज, सिराज और इरफाना किस अफसाना की किरदार है? सिराज और इरफाना किस अफसाना का किरदार है? आशियाना, है ना, ऑप्शन में बिल्कुल आशियाना ही हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल आशियाना हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए आप लोग, कह रहा चौबीस कि निगार अजीम ने किस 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 मौजू में एम ए किया? निगार अजीम ने किस किस मौजू में एम ए किया? तो ऑप्शन देखिए, उर्दू, ड्राइंग, सी है पेंटिंग, डी इनमें से सभी। क्या हो जाएगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इनमें सभी। उर्दू, ड्राइंग और पेंटिंग में उन्होंने किया था, तीनों को अलग बांट दिया है, ठीक है। रट्टा मारने जब या गाइड से जब याद करता है तो देखिएगा एक या दुइये को दिया रहता है ना, तो आदमी एक दो याद करेगा, लेकिन जो अच्छे से पढ़ा होगा पूरा मारेगा, तो आदमी घुरमलाई जाएगा कि इसमें सभी उर्दू भी दिया, ड्राइंग भी दिया, कौन होगा इसमें से एक को चूज़ करेगा। तो ये होता है पढ़ने और ना पढ़ने वाले में अंतर, अच्छे से समझने वाले में। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि निगार अजीम का पहला अफसानवी मजमुआ अद कौन, अक्स, अक्स कौन है, कब से हुआ है ना, अक्स है, ठीक है, यहाँ पे अक्स होगा, यहाँ पे टाइपिंग गलत हुआ, ठीक है। क्या हुआ बेटा? अक्स है तो अक्स उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था ना, निगार, निगार अजीम का पहला मजमुआ तो वही है अक्स है, तो यहाँ पे अक्स याद रखिएगा आप, ठीक है, अक्स लिखा हुआ है, ठीक है। उर्दू में टाइपिंग करना समझते कितना मुश्किल है, लेकिन हम लोग फिर भी आप लोग को पढ़ाने के लिए कर रहे हैं, ठीक है। तो अक्स का यहाँ पे बात कर रहा है, तो अक्स उन्नीस सौ नब्बे में शाया हुआ था और उनका पहला मजमुआ यानी अफसाना का किताब यही अक्स है जो उन्नीस सौ नब्बे में शाया हुआ था। अगला क्वेश्चन देख लीजिए आप लोग, छब्बीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि बरकत अली, अली सिद्दीकी या जरीना की कितने बच्चे थे? या जरीना के कितने बच्चे थे? ये बरकत अली सिद्दीकी की बीवी का नाम जरीना था और जरीना के बेटा का नाम क्या था? सिराज। और बरकत अली सिद्दीकी के बेटा का क्या नाम था? सिराज ही था ना। और जरीना के भी, जरीना के पुत्र का क्या नाम था? इरफाना था। और बरकत अली सिद्दीकी के पुत्र का नाम, हाँ वही था।
बेटी एक काय
दो तीन चार पाँच, दो थे ना, उसका सिराज था, वो बेटी थी, तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, है ना, दो ही ना होगा। चलिए कंफर्म है ना, चलिए हाँ। अगला क्वेश्चन सताईस देखिए कह रहा है अफसाना आशियाना का किरदार सिराज मुलाजमत कहाँ करता था? वो चला गया था ना, ठीक है, बेंगलोर में, बिल्कुल। अफसाना आशियाना का मर, का किरदार जो सिराज मुलाजमत मतलब नौकरी है ना, कहाँ करता था? बेंगलोर में, है ना। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अपने बाप को छोड़ के चला गया <coughs> बाद में बुलाया था लेकिन उसको अजीब फील होने लगा था वहाँ। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए अट्ठाईस नंबर देखिए क्वेश्चन कह रहा है बाबू कि सिराज की बीवी इरफाना किस बात की जिद करती थी? सिराज की जो बीवी इरफाना किस बात की जिद करती थी? नौक, नौकर रखने की, खुद मुलाजमत करने की, जरीना को बेंगलोर से हटाने की, इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल खुद मुलाजमत करने की, हाँ, कि मुझे घर के काम करना है ना। सिराज की बीवी इरफाना किस बात की जिद करती थी? खुद मुलाजमत करने की, हाँ बिल्कुल, कि मुझे बाहर करने, काम करने जाना है ना, लेकिन नहीं करने जाने देते, बिल्कुल। अगला क्वेश्चन देखिए उनतीस नंबर का रहा है कि बेंगलोर में सिराज फ्लैट के किस मंजिल पे रहता था? फिर जो घर का होता है फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर होता है ना जी, तो फ्लैट बोल रहा है, तो दसवीं पे, आठवीं पे, सातवीं पे, पाँचवीं पे, किस फ्लोर पे रहते थे? बेंगलोर में सिराज फ्लैट के किस मंजिल पे रहते थे? बताओ हुनार, बताओ क्या हो जाएगा इसका, क्या होगा इसका राइट आंसर फटाफट बताओ, क्या होगा इसका बाबू आंसर? बुक से पढ़ने वाले बच्चे को तो मालूम होगा ना, बताओ फटाफट कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर। हम्म, बहुत बढ़िया। हाँ, एक मिनट रुक जाए आप लोग, मैं बताता हूँ। कहाँ रहते थे बाबू? बुक है, बुक में देखो। चलो इसका मैं बताता हूँ आंसर, ठीक है, ठीक है, जब तक कि हम नीचे चलते हैं, ठीक है। गहने, चलिए इसका मैं आपको बताता हूँ, चल तब तक कि हम नीचे चलते हैं, ठीक है। चलिए शायद सातवीं या आठवीं पे रहते थे, याद नहीं आ रहा, मैं बताता हूँ आपको, ठीक है। अगला उनतीस का आंसर। अगला क्वेश्चन तीस है, अफसाना आशियाना किस तरह का अफसाना है? ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अफसाना आशियाना किस तरह का अफसाना? ऑप्शन अखलाकी है, समाजी है, सियासी है, नफ्सियाती है। क्या हो जाएगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी नफ्सियाती हो जाएगा, ठीक है। अफसाना आशियाना किस तरह का नफ्सियाती है? नफ्सियाती है ना जी,
सातवीं मंजिल पे रहता है।
हाँ ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए उनतीस का जो हो जाएगा आंसर आपका सातवीं हो जाएगा, ठीक है। यानी बेंगलोर में सिराज फ्लैट के सातवीं मंजिल पे रहते थे। देख रहे हैं एक एक क्वेश्चन बीच बीच से लिया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, तीस का हो जाएगा तो आपको हो जाएगा नफ्सियाती, है ना। अफसाना आशियाना किस तरह का अफसाना है? तो नफ्सियाती। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए आप लोग, यहाँ पे देखिए इस पार्ट का पूरा यहाँ पे खत्म हो गया, ठीक है। मैंने इतना क्वेश्चन आपको करा दिया जो कहीं भी आपको नहीं मिलने वाला, ठीक है। पूरे यूट्यूब पे या कहीं भी कोई संस्थान में नहीं मिलने वाला, जिस तरीके से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। और हर एक का आंसर के भी मैंने बताया, पूरा याद करना, ठीक है। इससे पहले मैंने और पढ़ा दिया। चलिए इसका हम सेकेंड पार्ट और देख लेते हैं, यानी कि छठा पार्ट, ठीक है, याद रखना आप लोग को। तो एक एक क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है, इसलिए आप इसको याद ही करना हर हाल में आपको, ठीक है। एक मिनट रुक जाए आप लोग। चलिए चलिए अगला हम देखेंगे आलमी हिद्दत जो हमारा चैप्टर है उसको, ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण छठा आपका उर्दू वाले बच्चे याद रखिएगा। मैं एक में है ना, एक टॉपर में दो चैप्टर पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, तो ये आपका छठा हो जाएगा, पांचवा हो गया, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए हम यहाँ पे एक एक क्वेश्चन हम यहाँ पे देखने वाले हैं, देख लीजिएगा आप लोग। पहला क्वेश्चन देख लीजिएगा, कह रहा है कि क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस कब हुई। ध्यान रखिए, एक एक चीज़ बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस कब हुई? 2007, 2006, 2005, 2004। कब हुआ था? बिल्कुल 2007 हुआ था, ठीक है, बिल्कुल एक का आने से क्या है बाबू, हम्म, 2007 में हुआ था। चलिए याद रखिए, ध्यान दीजिएगा इधर भी, ठीक है, जो क्वेश्चन नहीं याद उसको याद कर लीजिएगा। दो नंबर है, जमीन का दर्जा हरारत पिछले 100 वर्षों में कितना बढ़ गया है? जीरो पॉइंट पचहत्तर डिग्री सेल्सियस, पैंतालीस है, पचपन डिग्री है, पैंसठ है, पचहत्तर, कितना? बिल्कुल पचहत्तर, जीरो डिग्री, जीरो पॉइंट पचहत्तर डिग्री सेल्सियस जो है पिछले सौ वर्षों में ज़मीन का दर्जा हरारत बढ़ गया। चलिए तीन नंबर क्वेश्चन देखिए बाबू कह रहा है कि ज़मीन का दर्जा हरारत जानदारों के लिए कैसा है? बहुत गर्म, बहुत सर्द, मुअत्तल, गैर मुअत्तल, क्या हो जाएगा? ज़मीन का दर्जा हरारत जानदारों के लिए क्या है? मुअत्तल हो जाएगा। तीन का आंसर मुअत्तल यानी कि ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन चार नंबर क्वेश्चन कह रहा देख लीजिए कि तमाज़त अर्जी के मसाइल, हाँ मसाइल पर इनमें से किस मुल्क में साइंसदानों के दरमियान तबादला तबादला ख्याल हुआ? रूस, चीन, हिंदुस्तान, अमेरिका। क्या हो जाएगा? तमाज़त अर्जी के मसाइल मसला पर इनमें से किस मुल्क में साइंसदानों के दरमियान तबादला ख्याल हुआ? रूस, चीन, हिंदुस्तान, अमेरिका। बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी अमेरिका होगा, ठीक है। हाँ अमेरिका का साइंसदान था ना, क्या नाम था उसका, जो घर जाके बता रहा था। चलिए अमेरिका हो जाएगा। पाँच नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि धान के खेतों और गाय भैंस के गोबर से कौन कौन इनकी गैसें बनती, कौन इनमें से इनकी गैसें बनती है ना, तो क्या होगा? मीथेन गैस, आखिरा कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, क्या होगा? मीथेन गैस होता है ना, तो यहाँ पे ये मीथेन है, ठीक है, ये मीथेन हो जाएगा, ठीक है, मीथेन, ये मीथेन है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है, यहाँ पे मीथेन लिखा है, ठीक है, यहाँ पे मीथेन, यहाँ पे सीन आ गया, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। छह नंबर क्वेश्चन आपको कह रहा है अमेरिका के इस हुक्मरान ने, किस हुक्मरान ने ग्लोबल वार्मिंग पर किताब लिखी है? तो बराक ओबामा में, ओबामा ने, जॉर्ज बुश ने, अल गोर ने, ट्रंप ने, क्या किसने लिखा था? अल गोर ने, बिल्कुल अल गोर ने ही जाके सब तबादला ख्याल पेश किया था, ठीक है। छह का बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। हाँ चलिए अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं यहाँ पे।
कि सात नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि नागालैंड में बाल विज्ञान कांग्रेस कितने दिनों चली? दो दिन है, तीन दिन है, चार दिन है, पाँच दिन। क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी यानी कि पाँच, सत्ताईस से इकतीस चला था, ठीक है, इसमें पाँच दिनों तक चला था, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, आठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है ग्लोबल वार्मिंग से बचने के लिए ग्रीन हाउस के गैसों को क्या करना होगा? कम करना होगा, बढ़ाना होगा, इस हालात में रखना होगा, इसी हालात में रखना होगा, इनमें से कोई क्या होगा? कम करना होगा, यानी कि कम, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, नौ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि मजमून आलमी हिद्दत के मजमून निगार कौन है? मजमून आलमी हिद्दत के मजमून निगार कौन है? अब्दुल मगनी है, अख्तर और यनवी है, वहाब अशरफी, इनमें से कोई नहीं होगा। ऑप्शन नंबर डी यानी कि इनमें से कोई नहीं होगा, यानी माखूज है, मालूम है ना। चलिए अब इन नौ का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए आप लोग,
परावर्तित
अगला दस नंबर क्वेश्चन देखिए कह रहा बाबू कि ज़मीन के दर्जा हरारत में जो औसत इजाफा हो रहा है उसे क्या कहते हैं? ज़मीन के दर्जा हरारत में जो औसत इजाफा हो रहा है उसे क्या कहते हैं? गैस में इजाफा, ग्लोबल वार्मिंग, तमाज़त अर्जी, इनमें से कोई नहीं। क्या कहते हैं? दस का क्या होगा आंसर? दस का बिल्कुल दस का है ना, ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं, ठीक है, ऑप्शन बी ग्लोबल वार्मिंग। चलिए या अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, निज़ाम शमशी में ज़मीन की हैसियत क्या है? सितारा, तारा, ज़ेले सितारा, तैयारा, क्या हो जाएगा? निज़ाम शमसी में क्या है? सितारा है ना, सैयारा सितारा।
अलजेब्रा बोलते हैं। अल जे
ग्यारह का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका
पढ़े हो ना अलजेब्रा? चौथा है जियोमेट्री।
ग्यारह, सैयारा है, यहाँ पे सितारा नहीं होगा, यहाँ पे सैयारा हो जाएगा, ठीक है, ये सितारा नहीं होगा, ठीक है, यहाँ पे मद्दा होगा और यहाँ पे होगा, यानी सियारा इस तरीके से होगा, इस तरीके से, ठीक है, सीन होगा, यहाँ पे यह होगा और इस तरह सियारा हो जाएगा, ठीक है, सैयारा, ठीक है, ये सितारा नहीं होगा, सैयारा होगा, ठीक है। चलिए याद रखिएगा आप लोग। अब ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर, ठीक है, ए हो जाएगा। यानी मैं सही कर दूंगा इसको ऑप्शन। बारह नंबर क्वेश्चन है, बाल विज्ञान कॉन्फ्रेंस कब मुनक्कद हुआ? बाल यानी कब हुआ? बाल विज्ञान कॉन्फ्रेंस कब मुनक्कद हुआ? 2007 में, 2008 में, 2009 में, 2010 में। कब हुआ? बिल्कुल 2010 में हुआ था, 2008 में हुआ था, 2008 में हुआ था, ठीक है। और क्यूटम सम्मेलन कब हुआ? 2007 में। तो 12 का बिल्कुल आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी कि 2008 हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि बाल विज्ञान कांग्रेस हिंदुस्तान के किस शहर में मुनक्किद हुआ? यानी कहाँ हमारे भारत के जो है किस शहर में मुनक्किद हुआ? तो पूना, शिमला, दीमापुर, विशाखापट्टनम। दीमापुर कौन सा गांव था? गांव था, कौन सा राज्य था?
S T L T
Nagaland था, ठीक है, नागालैंड के दीमापुर में। तो दीमापुर नहीं देते, याद रखिएगा, नागालैंड नागालैंड को मारिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, चौदह नंबर को रहा है कि ग्लोबल वार्मिंग का कॉन्फ्रेंस में कौन मशहूर साइंसदान शरीक हुए? ग्लोबल वार्मिंग कॉन्फ्रेंस में कौन मशहूर साइंसदान शरीक हुए?
अब्दुल कदीर, नेमतुल्लाह, एपीजे अब्दुल कलाम, बिल्कुल option number C APJ Abdul Kalam जो खुसूसी मेहमान थे। चलिए खुसूसी मेहमान थे। पंद्रह नंबर क्वेश्चन कर बाबू कि ग्लोबल ग्लोबल वार्मिंग कैसा मसला है? मुनासिब, खुशगवार, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी संगीन मसला है ना। ग्लोबल वार्मिंग एक संगीन मसला, सोचने वाली बात है। अगला हम देखेंगे क्वेश्चन,
पूछता है बीस नंबर। तीसरा से पूछता है
देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन कर रहा है
तीसरा से पूछता है बीस नंबर।
कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस में कितना इजाफा हुआ है?
पूछता है
तो इक्कीस प्रतिशत है, इकतीस है, चौदह है, ग्यारह, कितना प्रतिशत? बिल्कुल सोलह का ऑप्शन में बी होगा, यानी कार्बन डाइऑक्साइड में इकतीस परसेंट इजाफा हुआ, ठीक है। सोलह का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते रहिएगा आप लोग। सत्रह नंबर क्वेश्चन कर रहा है
दस नंबर का
किस फसल, किस फसल के खेतों से मीथेन गैस ज़्यादा निकलती है? धान, सरसों, गेहूं, इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए, धान या गोबर का भैंस भी रहता है ना। तो देख रहे हैं यहाँ पे गोबर का भैंस गायब कर दिया, धान दिए हुआ है, तो घुमा फिरा के पूछता है एग्जाम में, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
जैसे उसके लाइन में लिखाना पड़ेगा।
अगला क्वेश्चन अठारह नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि मजमून कैसा सिन्फ है? मजमून जो कैसा सिन्फ है? जदीद नशरी, जदीद मतलब क्या होता है? नया, जदीद मजलूम, कदीम नशरी, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा? कदीम है। मजमून एक कैसा नशरी है? कदीम नशरी है। ऑप्शन नंबर सी देख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। उन्नीस नंबर बाबू कर रहा है कि मजमून किस तरह का, मजमून किस तरह का लिखा जाता है? ज़रूरत और मयार के मुताबिक, मुख्तसर, सी तवील, डी ये सभी। क्या हो जाएगा फिर बताओ, फिर बताओ क्या हो जाएगा? मजमून किस तरह का लिखा जाता है? ज़रूरत और मयार के मुताबिक, मुख्तसर, तवील, ये सभी, सभी हो जाएगा। तो इसमें मुझे डाउट लगा, लेकिन डी इसका आंसर पर मैं इसका कमेंट बॉक्स में आंसर पिन कर दूंगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, बीस नंबर क्वेश्चन कि ज़मीन एक डोट डोट है, तारा है, सानवी सैयारा है, तवील है, ये सभी है। क्या हो जाएगा? तो सैयारा है, यहाँ पे तारा दिए हुआ, सानवी सैयारा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किसका रहा है, किसका दर्जा हरारत बहुत मौज मौजू और मुअत्तदल है? किसका दर्जा हरारत बहुत मौजू और मुअत्तदल है? चांद का, मंगल सैयारा का, ज़मीन का, इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा? ज़मीन का, है ना। हाँ बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। बाईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि आलमी हिद्दत ग्लोबल वार्मिंग कैसा मसला है? मुनासिब, खुशगवार, मुअत्तदल, संगीन। बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी संगीन हो जाएगा, ठीक है।
चौबीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है, ज़मीन का दर्जा हरारत बढ़ने से क्या असर होगा? समंदर बर्फ़ पिघल जाएगी, ज़मीन गर्क आब हो जाएगी, दुनिया ख़त्म हो जाएगी, ये सभी क्या हो जाएगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी, ये सभी हो जाएगा कि नहीं? समुद्र के बगैर पिघल ही जाएगा, ज़मीन गर्क अब हो जाएगी, दुनिया ख़त्म हो जाएगी, ये सभी हो जाएगा ना। जैसे जैसे बढ़ेगा तो क्या होगा, असर तो पड़ेगा करेगा धीरे धीरे ना, तो ये सभी हो जाएगा, ये भी है, ये सभी होगा यहाँ पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, पच्चीस नंबर का रहा है कि ग्रीन हाउस में कौन कौन सी गैसें पाई जाती है, कौन कौन की है, यहाँ पे सी होगा, कौन कौन सी गैसें पाई जाती है? तो कार्बन डाइऑक्साइड है, मीथेन गैस है, नाइट्रस ऑक्साइड है, ये सभी क्या हो जाएगा? बिल्कुल option number D, green house में ये सभी गैसें पाई जाती है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए आप लोग, छब्बीस नंबर का रहा है कि पिछले कुछ सालों में मीथेन गैस में कितने फीसद का इजाफा हुआ है? इकतीस प्रतिशत, बी है उन्नीस प्रतिशत, यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग, सी है एक सौ उनचास फीसद, डी है उनचास फीसद, क्या जाएगा कितना? एक सौ उनचास, मीथेन में एक सौ उनचास फीसद इजाफा हुआ है। चलिए यहाँ पे हो जाएगा छब्बीस का एक सौ उनचास फीसद, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि नागालैंड के दीमापुर शहर के पाँच रोज पाँच रोज़ों बाल विज्ञान कांग्रेस के मौजू क्या था? बढ़ती आबादी, सातों सातों की बढ़ती तादाद, पोल्यूशन और ग्लोबल वार्मिंग, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा? बिल्कुल पोल्यूशन और ग्लोबल वार्मिंग, यानी कि जो प्रदूषण बढ़ गया वो, ठीक है, उसके लिए ज़्यादा था, जिससे लोगों को नुकसान हो रहा था। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि दीमापुर बाल विज्ञान कांग्रेस में मेहमान खुसूसी कौन थे? बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ए पी जे अब्दुल कलाम, ठीक है। चलिए, तो इस तरीके से मैंने पूरा क्वेश्चन आपको करा दिया टॉपर सीरीज का। ये आपका जो है क्या था, तीसरा पार्ट था। और हमारे चैनल पे आपको हर एक सब्जेक्ट का टॉपर सीरीज चलाया जाता है। जैसे कि मैं आपको बता दूं, साइंस का, मैथ का, सोशल साइंस का, नॉन हिंदी का, उर्दू का, सभी का चलाया जाता है। तो सभी का वीडियो देखने के लिए जो हमारा वीडियो देख उसके डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, हर एक सब्जेक्ट का टॉपर सीरीज का होगा, जाके हर एक चीज़ को देख लीजिएगा। हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट आने वाला है। और Bihar board का जो औफीशियल मॉडल पेपर है उर्दू का और हर एक सब्जेक्ट का वो भी डाला जा चुका है, उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, जाके देख लीजिएगा, ठीक है। और उर्दू का जो छूट गया उसका भी जरूर आप इसलिए देख ही लीजिएगा, लिंक सभी का डिस्क्रिप्शन में सोल्यूशन के साथ हंड्रेड परसेंट, ठीक है। और हमारे चैनल पे हर रोज़ टेस्ट होता है, हर रोज़ टेस्ट होता है। तो टेस्ट देने के लिए उर्दू का या किसी भी सब्जेक्ट का क्या करना पड़ेगा आपको, सबसे पहले अपने मोबाइल में जो है गूगल क्रोम को आपको ओपन करना पड़ेगा, ठीक है। गूगल क्रोम को ओपन करना, उसके बाद देखिए मैं आपको आपको बताता हूँ क्या ना है। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में गूगल क्रोम को ओपन करना, ठीक है। जैसे मैं आपको करके बताता हूँ, हाँ, इस तरीके से अपने मोबाइल में गूगल क्रोम को ओपन कर लीजिएगा। इसके बाद सर्च करने वाला ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे टाइप कीजिएगा Point of Study STM, ठीक है, P O I N T point space O F Of study S T M. देखिए इस तरीके से आपको लिखना है, देख लीजिए। उसके बाद आपको सर्च कर देना है। जैसे आप सर्च करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पे पॉइंट ऑफ स्टडी इस पर क्लिक कीजिएगा। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने देखिए नया पेज खुल गया जाएगा। आपको नीचे आना है, यहाँ पे हर एक वेबसाइट पे हमारा हर एक चीज़ अपडेट रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए हर एक सब्जेक्ट का टेस्ट देने के लिए यहाँ पे डेली टेस्ट है, इस पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ से जहाँ पे आने के बाद देख लीजिए किसी भी सब्जेक्ट का आप आसानी से टेस्ट दे सकते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, है ना। Bihar board class 10th का मैथ का, सामाजिक का, विज्ञान, अंग्रेजी है, संस्कृत है, उर्दू है। अगर उर्दू देना चाहते तो उर्दू वाले पे क्लिक कर सकते हैं, और जो नॉन हिंदी है नॉन हिंदी का भी दे सकते हैं, हर एक सब्जेक्ट का दे सकते हैं, जिससे आपको मालूम चल जाए कि आपकी तैयारी कितनी, ठीक है। उर्दू वाले भी मान लीजिए क्लिक करना है, तो क्लिक कीजिएगा तो इसी तरीके से सबका टेस्ट होगा। तो नीचे आइएगा, स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, देन यहाँ पे देखिए दिए हुआ उर्दू टेस्ट वन, यानी अगर पहला टेस्ट नहीं दिए तो पहला दे दीजिएगा, और सेकंड है जिसको देना चाहते दे सकते हैं, जिससे कि आपको मालूम चल जाए कि मेरी तैयारी कितनी है। और जितना सही कीजिएगा समझ जाइए कि आपको मालूम हो जाएगा कि हाँ हमारी तैयारी बहुत बेहतरीन है। तो क्लिक here पे क्लिक कीजिएगा, जैसे पहला टेस्ट पे देना चाहते हैं तो उसके सामने क्लिक here इस पर क्लिक कीजिएगा। देन आपके सामने ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा, नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिएगा और स्टार्ट का ऑप्शन इस पर क्लिक कीजिएगा। जो भी नाम होगा आप डाल दीजिएगा यहाँ पे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल के लिए, ठीक है, नाम डालिएगा, उसका नेक्स्ट क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएगा, टाइमिंग स्टार्ट हो जाएगा, जो सही आंसर होगा उसको मार दीजिएगा और नेक्स्ट कीजिएगा, पूरा विषय क्वेश्चन दे दीजिएगा, तो लास्ट में आपको रिजल्ट बता देगा कितना आपने कितना सही किया। इससे आपको मालूम चल जाएगा कि हाँ, एहसास होगा कि वाकई में मेरे में टैलेंट कितना, ठीक है। उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए आप सभी का शुक्रिया।